हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ में टिप्स लेकर के आई हूँ, कुकिंग से रिलेटिव भी हैं, तो देखते रहिए क्या क्या टिप्स हैं। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो को लाइक ज़रूर से करें। तो पहला मेरा है, यहाँ पे मैं बना रही थी गोभी के पराठे। तो गोभी के पराठे सभी बनाते हैं, मैं किस तरीके से बनाती हूँ मैं आपके साथ में वो शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने गोभी को पहले धोकर अच्छे से उसका पानी सुखाकर ग्रेट कर लिया है। ग्रेट करने के बाद इसमें बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च मैंने ऐड कर दिया है। उसके बाद हम मसाले ऐड कर रहे हैं, जैसे कि गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा चाट मसाला। चाट मसाला आप ज़रूर ऐड करें। इस तरीके जो पराठे होते हैं ना बहुत टेस्टी बनते हैं। जैसे हम पनीर के बनाते हैं या फिर गोभी मूली जिसके भी बनाते हैं, चाट मसाला और थोड़ा सा आमचूर पाउडर, इससे थोड़ा खट्टापन आएगा तो टेस्ट ज़्यादा बढ़ जाता है। यही इसकी टिप्स होती है कि आप जब भी पराठे बनाएं इस तरीके के तो आप ना आमचूर पाउडर और चाट मसाला ऐड करेंगे तो पराठे का टेस्ट दोगुना हो जाता है। उसके फिर बाद में सारे मसाले ऐड करने के बाद टेस्ट के हिसाब से हम इसमें ऐड कर रहे हैं नमक। आप थोड़ा सा काला नमक भी इसमें ऐड कर सकते हैं, इससे भी टेस्ट इसका बढ़ जाता है। और लास्ट में मैं बहुत थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे कि मतलब क्या होता है ना, मसाले का कलर ज़्यादा अच्छा लगता है देखकर ही। मतलब जो चीज़ देखने में अच्छी लगती है तो खाने में तो अच्छी होती है। थोड़ा सा मतलब मैं कश्मीरी लाल मिर्च इसीलिए ऐड किया है कि थोड़ा सा मसाला देखकर अच्छा लगे। तो अब हम सारी चीज़ों को कर देंगे अच्छे से मिक्स। आप इस तरीके से पराठे बनाएं गोभी के तो आप बहुत ही टेस्टी पराठे बनके तैयार होंगे फ्रेंड्स। आप मेरे तरीके से बना करके देखना। तो मैंने फुल वीडियो भी इसकी अपने चैनल पर पहले से ही डाल रखी है, तो आप जा कर के फुल भी देख सकते हैं। तो मैंने आपको बताया है कि किस तरीके से गोभी का मसाला देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में ही। आप इसमें कट, बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला है इसलिए। तो आप में से कौन-कौन इस तरीके से बनाता है मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताएं। तो मैं इसको मैंने ये बड़ी परात में इसीलिए लिया था कि क्या होता है मसाले अच्छे से मिक्स हो जाते हैं जो हमने इसमें मसाला बनाया था। अब इस मसाले को मैं एक बर्तन में निकाल दूंगी, जो गोभी का जो हमने मसाला तैयार किया है। अब इस परात में क्योंकि मुझे आटा लगाना था इसलिए। तो कैसी लगी आपको ये मेरा मसाला बनाने का तरीका कमेंट करके ज़रूर से बताएं। तो नेक्स्ट मेरा यहाँ पे है, मैं बना रही हूँ आज आल, बैंगन आलू की सब्ज़ी, जो चावल के साथ खानी होती है वो वाली ग्रेवी वाली मैं बना करके तैयार करूँगी। तो किस तरीके से मैं बनाती हूँ पूरी ही रेसिपी मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया है। मैं सरसों के तेल में ही सारी सब्जियाँ हमेशा बनाती हूँ। तो मैंने यहाँ पर तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे, तब तेल गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हींग और जीरा। हींग का भी टेस्ट फ्लेवर बहुत अच्छे आते हैं तो आप ज़रूर ऐड करें। और जीरे को थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कटा हुआ लहसुन और प्याज को मैंने बारीक कट करके लिया है। अब इसमें हम लहसुन प्याज कट कर देंगे। अच्छे से हमें ब्राउन करना है लहसुन प्याज को। तो बहुत ही सिंपल सी सब्ज़ी बनेगी और खाने में बहुत टेस्टी बनती है। चावल के साथ बना रही हूँ मैं। तो अब अच्छे से हम कर देंगे इसको। मिक्स करने के बाद अच्छे से ब्राउन होने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे अपने बैंगन आलू को मैंने पहले ही कट करके रख लिया है। बैंगन को कट पानी में जब भी आप कट करें तो पानी में ही डाल करके रखें जिससे कि वो काला ना पड़े। तो मैंने पानी में डाल करके रख दिया था। अब यहाँ पे हमारे लहसुन और प्याज हैं, वो हो चुके हैं अच्छे से ब्राउन। उसके बाद अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं कटा हुआ टमाटर। तो टमाटर को मुझे सॉफ्ट नहीं करना है, मैं आलू और बैंगन के साथ ही इसे पकाऊँगी। आप चाहो तो पहले अच्छे से मसाले में टमाटर को पकने दें, उसके बाद आप सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं। तो मैं टमाटर को, आलू बैंगन को साथ में ही ऐड कर रही हूँ। देखिए, मैंने इस तरीके से कट किया था और टमाटर भी सब्ज़ी के साथ पक जाएगा तो इससे भी तो सारी आलू और बैंगन को कट करने के बाद यहाँ पे मैंने सारा मसाला एक साथ ही मिक्स कर लिया है। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर, सारी चीज़ों को गर्म मसाला भी मैंने साथ में ही ऐड कर दिया है। अब इसमें हम अच्छे से मिक्स करेंगे सारे मसाले को पानी ऐड करने से पहले। और इस मसाले को मिक्स करने के बाद थोड़ा आधा मिनट के लिए आप इसी तरीके से सब्ज़ी को पका लें, तब आप पानी ऐड करें तो सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मैं इसे थोड़ी देर के लिए पका लेती हूँ, उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करूँगी। तो पानी थोड़ा ज़्यादा ही ऐड करेंगे क्योंकि ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनेगी। उससे पहले मैं इसमें ऐड कर दूँगी टेस्ट के हिसाब से नमक, और नमक को भी अच्छे से सारी सब्ज़ी में मिक्स कर दें। तो यहाँ पे मैंने सारा नमक कर दिया है अच्छे से मिक्स। अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो पानी मैं इसमें दो गिलास के करीब ऐड कर रही हूँ क्योंकि ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनेगी चावल के साथ, तो इसलिए आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। आप इसे अगर रोटी के साथ बना रहे हैं तो पानी ना करें, सूखी सब्ज़ी भी इसी सेम तरीके से बना सकते हैं। तो मैंने पानी थोड़ा ज़्यादा किया है क्योंकि ये पकने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो जितना मैंने पानी किया है आधा ही हो जाएगा पकने के बाद। अब इसे हम ढक करके पका लेते हैं जब तक कि हमारे आलू और बैंगन है अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। तो मैं ढक देती हूँ इनको, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि किस कैसी सब्ज़ी बनके तैयार होगी। तो यहाँ पे मैंने इसे पाँच मिनट के लिए ढका था और बीच में एक दो बार मैंने चला दिया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी का कलर और टेस्ट कितनी अच्छा आया है। इतना ही मुझे पतला रखना है सब्ज़ी को, आप अपने हिसाब से पतला या गाढ़ा कर सकते हैं। और थोड़ा सा ना आलू को ऐसे मैश कर दें, इसका ये मैश कर देंगे तो ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी होगी और मतलब जैसे आलू बैंगन अलग अलग नहीं दिखेंगे क्योंकि ग्रेवी वाली सब्ज़ी है। तो बैंगन को भी थोड़े से बैंगन है उसको भी मैश कर दिया है मैंने। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं कटा हुआ बारीक हरा धनिया। हरे धनिया का टेस्ट फ्लेवर बहुत ही अच्छे आते हैं, तो आप ज़रूर से ऐड करें। आप देख सकते हैं, देख कर ही कितनी अच्छी सब्ज़ी बनके हमारी तैयार हुई है।
देखिए, बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनती है। आप ज़रूर इस तरीके से सिंपल सी बहुत जल्दी झटपट बन के तैयार हो जाती है। ज़्यादा टाइम लगता भी नहीं है। तो हमने कढ़ाई में भी बनाई है, आप चाहो तो कुकर में भी बना सकते हैं। और इसका एक ये टिप सबसे बड़ा है कि मतलब सब्ज़ी बनने के बाद जब आप गैस ऑफ़ करने वाले हैं, आधा नींबू का रस ऐड कर दें, इससे सब्ज़ी का दोगुना टेस्ट हो जाता है नींबू ऐड करने से। तो आप कर सकते हैं, आपको अगर पसंद नहीं है नींबू का टेस्ट तो स्किप भी कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने देखिए ये चावल के साथ बनाई थी, चावल के साथ ही सर्व किया है। यहाँ पे मैंने सैलेड और ये बनाया है रायता। तो कैसी लगी आपको आलू बैंगन की सब्ज़ी की रेसिपी? कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो बहुत सारे तरीके होते हैं आलू बैंगन की सब्ज़ी बनाने के, मैं भी कई तरीके से बनाती हूँ। मैं एक ये भी तरीका है कि जो मैं बनाया है, आपको दिखाया है। और यहाँ पे मेरा ये टिप्स है बहुत ही, यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी जो किचन की स्लिप है, यहाँ पे मेरा मतलब हाथ से जो डब्बे में घी रखा है वो गिर गया था। तो अब कितना दिमाग <laughs> ख़राब हो जाता है, अब इसे साफ़ करना ही पड़ेगा। अगर मैं इसे कपड़े से साफ़ करूँगी, घी जो गिरा हुआ है तो सारा कपड़ा बेकार हो जाएगा, सारा चिकना हो जाएगा, फिर वो साफ़ भी नहीं होता है अच्छे से। अब हमें इसे आसान तरीके से कैसे, अब गिर गया तो साफ़ तो करना ही पड़ेगा। मतलब दुख तो बहुत लगता है घी वगैरह जब गिर जाता है, घी बहुत ही कीमती होता है। तो यहाँ पे मैं इसे साफ़ करने के लिए ट्राई कर रही हूँ। यहाँ पे मैंने लिया है, ये आटा लिया है, गेहूँ का आटा। इससे क्या होगा, इसमें जो भी चिकनाई है सारी आसानी से अलग हो जाएगी आटे से। अगर आप इसे टिश्यू पेपर या अखबार से भी साफ़ करेंगे तो उतना अच्छे से नहीं होता है, सारी स्लिप पे मतलब चिकनाई नहीं जाएगी आसानी से। तो मैं आटे को जितना जहाँ जहाँ पे घी गिरा हुआ है वहीं पे सारे को अच्छे से, वैसे स्लिप मेरी बिल्कुल साफ़ थी, क्लीन थी। थोड़ा बहुत जितना मुझसे हो सका था उतना मैंने अलग कटोरी में रख लिया है घी, उसे यूज कर लेंगे। स्लिप तो साफ़ ही रहती है हमेशा मेरी। फिर भी काफ़ी सारा चिकना हो घी का तो बहुत ज़्यादा चिकनाहट रह, हो जा, रह जाती है, कितना भी अच्छे से कर लो। आप देख सकते हैं जब मैंने सूखे आटे से किया है आसानी से सारा जो स्लिप थी एकदम बिना मतलब कपड़े वगैरह के भी अच्छे से क्लीन हो गई है। आप देख सकते हैं लग ही नहीं रहा था कि यहाँ पे घी गिरा हुआ था। अब हमें इस आटे को हटा लेंगे स्लिप से। अब इस आटे को आपको वेस्ट नहीं करना, आप चाहो तो इसे चींटी वगैरह पेड़ पौधों में डाल सकते हैं जहाँ पे चींटी वगैरह रहती हैं, या फिर गाय वगैरह को भी आप दे सकते हैं। तो ये बेकार नहीं है, वेस्ट नहीं है, यूज में आ जाएगा। तो आप इस तरीके से गाय वगैरह के लिए रख दें। और यहाँ पे जो थोड़ा बहुत बचा हुआ आटा है इसे आप किसी अखबार से साफ़ कर लें या फिर कोई टिश्यू पेपर भी साफ़ कर सकते हैं। यहाँ पे ये देखिए मैंने अच्छे से, अभी मैंने पानी से बिल्कुल भी साफ़ नहीं किया है। ये आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखा रही थी कि आटे की वजह से ही ये सारा जो स्लिप है आसानी से साफ़ हो गई है। आप इसमें कहीं घी, ऑयल कुछ भी हो वहाँ पर गिर जाता है अगर पक।